खरो दोस्तों नमस्कार मैं प्रशान ताकपा इस वीडियो में स्वागत करता हूं दोस्तों आज मैं 8 जन्वरी को लेटेस्ट वेदर अपड़ेट आपको दे रहा हूं शिमला और कुफरी का और इसमें आपको मैं तुछा दिखाऊंगा कि आज 8 जन्वरी है और प्रेडिक् मैं क्या हुआ कुछ बोल नहीं सकते हैं लेकिन कोई असान नजर नहीं आ रहा है इन सब चीजों का तो दोस्तों यह शिम्ला संव जश्टर भी निकले हैं यहां से और शिम्ला का ही मैं आपको यह सिच्वेशन दिखा रहा हूं देखिए ब्राइट सनी डे निकला हुए सु मैक्सिमम कुफरी की बात करें तो माइनस फाइव तक भी टेंपरचर डिफ और नाइट में और दिन में पांच डिगरी तक तो ठंड काफी ज्यादा है लेकिन जो सबसे बड़ी चीज है स्नोफॉल तो जब बैड वेदर होगा जब मौसम बिंगड़ेगा तभी स्नोफॉल जब बारिश बारिश शुरू होते हैं तो फिर शुरू हो जाता है अब फिलाल तो बिल्कूल है यह स्नोफॉल कोई आसान नजर नहीं आ रहे हैं आज 8 जन्वारी के दिन अब मौसम को बदलने में चेंज होने में भी दो दिन लगी जाता है तो दो दिन का तो नहीं की जाके अटेल टनल रोतांगों गुर्ण होगाया में हो सकता है लेकिन शिम्ला में मनाली में मैकनोडगा जौर इन ऐसे में नारकनजामे परफबारी होने के मुझे चांससें बहुती कम नजर आ है लेकिन जैसे ही अगर कुछ होता है कोई स्नोफाल होगा आपको तो आपको अप्डेट जरूर करेंगा कि नार्कंदा में भी स्नोफाल हुई है तो जो टुरिस्ट बर्फ के लिए यहां शिम्ला आना चाहते हैं वे मेरे अप्डेट में रह सकते हैं मैं उनको अप्डेट कर दूंगा कि किया सिचुएशन है यहां पर शिम्ला मनाली में तो है चलद बहुंद सारे कंशर आने के लिए मनाली आने के लिए संोफाल देखने के लिए तो यी सिचुएशन है आप देख लीजी है अगर आ आज आते हैं तावको ऐसा वेदर मिलने वाला है ठंड तो काफी है इसमें कोई डाउट ही नहीं है ठीक है आपको काफी लेरिंग लेके चलना पड़ेगा जैकेट, स्वेटर, मफलर, कैप्स, वुलन कैप्स उगरा और शूज उगरा पहलने होंगे लोवर अपर थर्मस भी पहलने होंगे लेकिन फिलहाल अगर धूप में अगर आप बैठ जाएं तो बड़ा अच्छा लगता है धूप सेकने में मज़ा आता है अभी हम लोग शिमला का संजॉली एरिया है संजॉली बाजार उसे क्रॉस कर रहे हैं अब मैं या संजॉली टनल यानि की जो सिमेट्री टनल है वहां पर सामने बिल्कुल खिलाता हुआ यह सं निकला हुआ सामने बिल्कुल से यह नया सा टनल बना हुआ है तो यह टनल भी स्टार्ट हो चुका है एक और से गाड़ियां जाते हैं पुनाएं टनल से जिधर से हम अभी जाएंगे और राइट से जो टनल दिख रहा है उधर से आप लोटते हैं वक्त आ सकते हैं तो अब आप एंड ड लगा तो मैं उसका वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगा उस टनल का भी बड़ा अच्छा उसको सजाया गया है उस टनल को और जस्ट 25 डिसेंबर क्रिस्मस के दिन उसका इनाउगरेशन हुआ था सी एम के दोवारा यह टनल क्रॉस करके हम लोग आ गएंगे मैजेस्टिक ग्रैंड होटेल के पास यहां से राइट साइड में भटा कूफर जा सकते हैं यह शोगी बाइपास के पास भी निकल जाता है पुरा शिमला क्रॉस करते हुए रास्ता सामने की यह धली मिलेगा हमें सबजी मंदी होत निकल रहा है ऐसे हेली अरियाज में ऐसे धुआ वाले बस ऐसे इनसे ना मौसम यह मौसम बोल रहा हूं मैं यहां का जो एक्यू आई है सब खराब होता है वैसे एक्यू आई की बात करो तो डैट इस जस्ट सेवेंटी अभी शिमला का सेवेंटी है और कुफरी का 35 तो यह यह अभी साथ देखनी के बर्फ के विना यह खाली सा वियो जिससे मैं तो वाइट वियू सभी देखना चाहते है और वाइट वियू अभी आपढ़ी को मिल नहीं रहा है तो यह थोड़ा सा जो है मैंने का विशय है इस बार के लिए का काफी टाइम से बर्फ का इंतिजार यद्य नहीं देखर बादल लाएंगे बारिश बारिश होगी बिद्ड पोंगी ज़ा बारी कि पिछले साल की तरह क्यों दारद ना हो जाए बर्फ है कि अचाए रगता है और क्लाइमेट के लिए आपल के लिए और इहांके लोगों के लिए, जिम्ला में सबसे बड़ी चीज है, पानी के लिए भी प्रॉल्लम्स नहीं होते हैं पूरे साल में, तो हों स्नोफол ना होती है, पानी की भी लिखते होती है, फोटेल्स में और लोकल पब्लिक को काफी मुश्री का सामना करना पड़े आता है स्नोफॉल होना मतलब ये एक mandatory चीज होती है प्राइटी चीज होती है यहां के लोगों के लिए यहां के रहन सहन के लिए एक पार्ट है जो अब थोड़ा ब्रेक होते में नजर आ रही है और पहली बार ऐसा होगा शिम्ला में कि लगातार दो बार से स्नोफॉल ना हुआ हो तो अब जन्वरी आठ आगे हैं आप देखते हैं आगे वैसे अब भी complete one month और पड़ा है आठ फरवरी तक दस फरवरी तक यहां पे स्नोफॉल होने के जो खेलने लाइक होता है जो मज़ेदार जो जिसको देखे मज़ा है वह वाला स्नोफॉल तो महिने भार तो टाइम है और सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां से राइट कुफरी और लेट साइड तो यह संजौली भाइपास है तो आप वापस संजौली पहुंच जाएंगे यहां फिर आब यह मीप दूश कहए आता है यहां यहां पर आपको तक स्ट्था पानी जाना हो कर शोग जाना हो तो लेट साइड राइट साइड कुफरी वाला जो है ये नारकंडा रामपूर इन सब जगों पे जाना हो तो इधर से जाएंगे आप तो देख रहा है है मौसम आप रोड देख रहे हैं बिल्कुल ही क्लियर है कहीं कोई बरफ का निशान नहीं है सामने आसमान देखिए बादल थोड़े भी नहीं दिख रहे हैं बिल्कुल ब्लूइस कितने हैं इस स्काई में तो ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा है अब देखते ह यहां से 2-3 km आगे जाके कुफरी मिल जाएगा हमें यहां पर इस टाइम पर सिच्वेशन होती थी दोस्तों कि यह दोनों साइड में ही यह लेट साइड और राइट साइड में कम से कम 2-3 फूट यहां पर सुनों होते थे हमेशा बराप होती थी पड़ी हूँ जो इस बार कुछ भी नहीं दीख रही है और बीच में रास्ते होते थे उसमें चलते थे हम लोग तो अभी बिल्कुल क्ला अब्डेट दिया मैंने आठ जन्वरी को यह वह सिच्विशन है अभी कि सारे देखिए सामने पेड होगा अभी यह जंगल होगा अभी बिल्कुल वाइट वाइट से होते थे अभी कुछ भी नहीं है ग्रिन ग्रिन सा ही दिख रहा है अब यहां कुफरी पहुंच गया है अब देखिए कुफरी जो ठंड के लिए जाना जाता था यह कभी इतनी ठंड होती है यहां पे और अभी देखिए यहां पे वर्व का नामों निशान नहीं है वेदर इस सो क्लियर हेर बिल्कुल ही क्लियर मौसम है अब कुफरी के राउंड लगाता हूं इदर बाइपास रोड से चलूंगा और मार्केट वाले रोड से लेके आ जाओंगा यह देखिए कैसे ब्राइट सनी डेज निकले हुए हैं और क्योंकि वर्किंग दे हैं आज मंडे है आठ जन्वरी को तो आज टोरिस्टों करा कम है विकेंड में जादा थे सैटेर्डे संडे जादा होते आज लोट जाते हैं लोग घरों को अगया बाइपास रोड यह बिल्कुल बर्ब से पटा होता था देखेंगे आप राइट साइड मेरे देखेंगे आप यह सामने आपको दिख रहा होगा तो वह कोरा दिख रहा है यह एक्शली जो वह सुगर पड़ती है न तो यह बिल् पस्कुल जा रहा है कुफ़ी में नवहीं झतना क्रियर होगा टेमपेचर उतना डिप होता है और दिन एक टेमपेचर भी मऐंड़िफ्स कास रहा रहा है धूप में रातों कफि-डप जारा 있는데 मौसम खराम नहीं होने के कारण स्नौूफॉल नहीं हो रहा यहांट यहां से मर लोग मूर जाएंगे अब और इन सब जगा पर इस टाइम पर लाखों टूरिस्ट होते थे घोड़े उगारा हजार होते थे रॉन के लगी होती थी लेकिन कुछ भी नहीं है अब ही आज के डेट पर इस टाइम पर कुछ नहीं है यहां पर या अधिधें बिझें दो तीन दिल में भगवान महरवान होते हैं नहीं है लेकिन दिए अब आगली आघक हएफिर स्पांट इससाइं अध्यक्परी और में भीज बोरी मेंascal में पेहां कि हाँ अधे देखिए सिच्वेशन यहां पर भी कोई राश हो गारा कुछ भी नहीं है कोई टूरिस्ट हो गारा नहीं दिख रहा है हमें तो अभी फिलहाल अभी यह सिच्वेशन है यहां की सुबह का साड़े याठ हुआ है और कुफी का डिस्टेंस शिम्ला से लगभग है टोटल 16 किलो मिटर यहां पर देखिए बसेस भी एक चैल वाली बस आ रही है गौवर्ण्मेंट वाली पूपर की और को के दो बसेस के साथ तो यह पहले का पुराना रोड था इसको बंद कर जागया था इसलिए बाइपास रोड बनाए गया था तो दोस्तों यह सिचुएशन था आज का यह एक्चुएल में शिम्ला कुफरी का क्लाइमेट का वेदर का अगर देखें तो सब्सक्राइब करें दोस्तों मिलता हूं आप से कुछ नए अपडेट के साथ और मेरे मत्रा वरिंदा बन वाले स्रीज भी चल रहे हैं तो जासे स्टार्टी हुआ है वहां का वीडियो तो वह भी बीच-बीच में आपको डलता रहे गवार जैसे स्नोफॉल का कुछ भी हो होगा तो भी मैं आपको अपडेट करता रहूंगा दोस्तों मैं मिलता हूं आप सब्सक्राइब वीडियो में टिल दें टेक केर एंड बाए बाए आप सेफली घूमते रहें और दुरुस्त रहें